हेलो दोस्तों, मेरा नाम है nirmal और आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं Honor ten. Yes, you heard it right. तो बॉक्स में हम देख लेते हैं, बॉक्स में जो है आपको कुछ इस तरह की चीज़ें स्पेसिफिकेशंस मेंशन देखने को मिलती है टॉप साइड में और नीचे साइड में, और बाकी सारे साइड्स में क्या कुछ देखने को मिलता है। आपको पता है बॉक्स में क्या क्या होता है। तो हम फिलहाल से इसका जो है रैप निकाल देते हैं प्लास्टिक और अनबॉक्स कर लेते हैं फ़ोन को। यस, सील जो है हमें इसकी अनलॉक करनी पड़ेगी और फ़ोन कुछ इस तरह से बाहर निकलता है। तो फ़ोन आ गया है बाहर बॉक्स से और फिलहाल के लिए फ़ोन जो है काफ़ी ब्यूटीफुल रख रहा है, लेकिन इसे हम साइड में रख देंगे और देखते हैं बॉक्स में हमें कुछ स्टिकर्स देखने को मिलते हैं, कुछ जो है डॉक्यूमेंटेशन स्टफ देखने को मिलता है, क्विक स्टार्ट गाइड और बाकी सारी चीज़ें आपको warranty paper and SIM ejector tool, U S B type C charging cable और उसके साथ साथ एक फास्ट चार्जर देखने को मिलता है। बस अब जो है फ़ोन का जो प्लास्टिक है इसे निकाल देते हैं बाहर और देखते हैं फ़ोन कैसा लगता है। तो फ़ोन में जो है आपको बहुत मस्त लग रहा है, फ्रंट से तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। हम इसे जो है सेटअप करने के लिए स्टार्ट कर देते हैं, पावर अप कर देते हैं और बाकी चीज़ें आपको बता देते हैं क्या क्या कुछ देखने को मिलता है इस फ़ोन में। तो इस फ़ोन की जो खास बात है वो इसकी design. बैक में आपको जो है ग्लास की design देखने को मिलती है और ये फैंटम ब्लू कलर है, सो काफ़ी अमेजिंग लगता है। और ये जो स्टिकर है हम इसे निकाल देते हैं, इसकी design को जो है ख़राब कर रहा है, ख़राब नहीं कर रहा है बट स्टिल निकाल देंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। हमने निकाल दिया, बॉक्स में रख दिया इसको क्योंकि बाद में काम आ सकता है। और इसमें जो है आपको टॉप में सिक्सटीन मेगापिक्सल और ट्वेंटी मेगापिक्सल कैमरा देखने को मिलता है। नीचे के साइड आपको जो है चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर ग्रिल्स और थ्री पॉइंट फाइव एम एम का ऑडियो जैक। यहाँ पर आपको पावर बटन्स और वॉल्यूम रॉकर्स देखने को मिलते हैं। दूसरे साइड आपको जो है सिम इजेक्टर ट्रे देखने को मिलता है। ऊपर की तरफ आपको जो है I R blaster देखने को मिलता है और बाकी चीज़ें जो है साइड में रखते हैं। फ़ोन के साथ हमें एक केस देखने को मिलता है, ये एक टी पी यू केस है जो कि फ़ोन के लिए काफ़ी ज़रूरी है। ब्रांड को पता है कि काफ़ी ज़रूरी है, उन्हें पता है कि फ़ोन की design कितनी अच्छी है और ग्लास design है तो अगर गिरेगा तो टूट जाएगा, सो प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप फ़ोन खरीदते हैं तो ज़रूर से अप्लाई कर लीजिएगा, टी पी यू केस phone के साथ देखने को मिलती है। सो हम अप्लाई कर लेते हैं और बताते हैं आपको फ़ोन में क्या कुछ देखने को मिलता है। तो यहाँ पर हम बात करें बैक में तो आपको जो है फैंटम ब्लू कलर की design और काफ़ी अच्छी है जो कि कलर चेंज कर लेती है। नीचे की साइड हमने आपको बता दिया जो है आपको चार्जिंग पोर्ट और ऊपर की तरफ आपको I R blaster देखने को मिलता है। साइड्स में बता दिया। फ्रंट की बात कर लेते हैं, यहाँ पर आपको जो है एक five point eight four inches की full H D plus I P S display देखने को मिलती है और नीचे के साइड आपको जो है थोड़ी सी बड़ी सी चिन्ह देखने को मिलता है। इसका रीज़न है कि यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट प्लेस करके दिया गया है। सो जो फिंगरप्रिंट सेंसर है थोड़ा सा स्लो है, हम टेस्ट करके देखते हैं तो आप खुद देख सकते हैं थोड़ा सा स्लो फील हो रहा है, लेकिन इसकी एक खासियत है। फिंगरप्रिंट सेंसर में भी खास बात यह है कि वो जो है आप गीले हाथों से भी अनलॉक कर सकते हैं इस फ़ोन को। येस, फिंगरप्रिंट सेंसर आपका आराम से काम करेगा, तो ये एक रीज़न है स्लो होने का। लेकिन ओ टी ए अपडेट के साथ Honor ने कहा है कि फास्ट हो जाएगी, तो हम अपडेट कर लेंगे, तो रिव्यू में आपको बता देंगे किस तरह से काम करता है। ऊपर की तरफ आपको एक नॉच देखने को मिलती है और हम जाते हैं इसकी सेटिंग्स में और दिखा देते हैं आपको क्या कुछ चीज़ें देखने को मिलती हैं।
तो यहाँ पर आपको E M U I eight point one देखने को मिलता है, साथ ही साथ आपको एंड्रॉयड एट डॉट वन देखने को मिलता है ओरियो, और आपको यहाँ पर किरिन का नाइन सेवेंटी जो कि ऑक्टा कोर प्रोसेसर है वो देखने को मिलता है। और Huvawie के पी ट्वेंटी में भी यही प्रोसेसर देखने को मिलता है आपको, जो कि ऑलमोस्ट के डबल प्राइसिंग के साथ आता है, वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ पे काम करेगा। यहाँ पर आपको one twenty eight G B की इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलती है, लेकिन आपको यूज़ करने को एक सौ पंद्रह जी बी मिलती है, छः जी बी की रैम, और जैसा कि हमने कहा एंड्रॉयड एट डॉट वन देखने को मिलता है, तो ये काफ़ी कमाल की बात है। और होपफुली आने वाले टाइम में हमें एंड्रॉयड पी भी देखने को मिले, जैसे कि गूगल जो है लॉन्च कर देता है एंड्रॉयड पी, तो उम्मीद यही है कि एंड्रॉयड पी आपको देखने को मिल जाएगा। Honor की जो ई एम यू आई है वो काफ़ी स्टॉकिश है, तो आपको ज़्यादा कुछ ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलता, कुछ कम ही एप्लीकेशन है। और इस फ़ोन की एक खास बात है इसका कैमरा, तो कैमरा को भी हम ओपन कर लेते हैं और देख लेते हैं फर्स्ट इंप्रेशंस कैसे हैं कैमरा के, तो अलाउ तो करना ही पड़ेगा हमें। और येस, हम जो है कुछ सैम्पल शॉट्स भी आपको दिखा देते हैं क्लिक करके आपके सामने कुछ किस तरह से देखने को मिलता है। तो यहाँ पर अगर हम क्लिक करते हैं, क्लिक करने के लिए हमारे पास ऑब्जेक्ट होना चाहिए, तो ऑब्जेक्ट के नाम पर हमारे पास फ़िलहाल तो चार्जर ही है, सो चार्जर से काम चलाते हैं। और जो है सेटिंग्स में कुछ इस तरह के ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। तो आने वाले टाइम में रिव्यू में हम आपको फुल रिव्यू में दिखा देंगे कुछ किस तरह से इसका कैमरा है और क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। फिलहाल के लिए हम शूट कर लेते हैं एक छोटा सा फोटोग्राफ। तो कैमरा की काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है, जैसे कि हमने कहा इसका कैमरा है ए आई बेस्ड कैमरा है। फ्रंट में भी दिखा देते हैं आपको, फ्रंट में भी क्लिक करके देख सकते हैं। और येस, आपको दिख रहा है वन प्लस थ्री टी जिससे मैं शूट कर रहा हूँ इस वीडियो को, तो हमें कोई शर्म नहीं लगता कि हम फ़ोन से शूट कर रहे हैं, that's okay. और फ्रंट कैमरा में कुछ ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, चलो कोई नहीं, बैक कर लेते हैं। और कैमरा शॉट्स काफ़ी अच्छे हैं जैसा कि आपने देखा, और आने वाले टाइम में रिव्यू में हम आपको दिखा देंगे कुछ किस तरह से कैमरा देखने को मिलता है। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, नहीं पसंद आए तो कोई बात नहीं। और हाँ, एक चीज़ रह गई कि आप जो है नॉच को हटा सकते हैं। यस, नॉच को आप अच्छे से हटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। बट अगर आप नॉच को हटा देंगे तो ऊपर की तरफ भी आपको चिन्ह देखने को मिलती है, जो कि I mean आपका डिस्प्ले छोटा कर देगी। तो आप चाहें तो रख सकते हैं नॉच को, but it's all up to you. Video को लाइक कीजिए, डिसलाइक कीजिए, आपका ओपिनियन कमेंट में बताइए, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है चैनल को SUBSCRIBE कीजिए।